Finally one piece episode 1076 के अंदर लूफी ने kaido की बैंड बजा दी और यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि अभी kaido सीधा गहरी नींद में जा चुका है। लेकिन इस वाले एपिसोड के बाद में भी यहाँ पर wano arc पूरी तरीके से खत्म नहीं हुआ है, क्योंकि अभी लास्ट के कुछ एपिसोड के अंदर कोई तो बंदा wano कंट्री के अंदर आने वाला है। मैं यहाँ पर आपको स्पॉयलर्स नहीं देना चाहता, लेकिन यहाँ पर wano कंट्री के अंदर एक मरीन की तरफ से एक बंदा आएगा और wano के बाहर एक बहुत बड़ा वाला कैरेक्टर आने वाला है, जिसके लिए अपन काफी ज्यादा तरसते हैं कि ये बंदा हमको कब one piece के अंदर देखने को मिल जाए। wano arc पूरी तरीके से खत्म होने के लिए अभी भी सात या आठ एपिसोड बचा है, जिसके अंदर बहुत सारे रिवील्स होने वाले हैं। और इन्हीं एपिसोड के अंदर कोई तो भी एक बंदा अपने स्ट्रॉ हैट्स को ज्वाइन करने वाला है, लेकिन वो ऑफिशियली नहीं होगा, वो इनडायरेक्टली आके अपने स्ट्रॉ हैट को ज्वाइन हो जाएगा। तो बात करें इस वाले एपिसोड की, तो ये वाला एपिसोड मेरे लिए टेन आउट ऑफ टेन ही था, क्योंकि इसके अंदर की बैक स्टोरी, इसके अंदर का एनिमेशन मुझे काफी ज्यादा पसंद आया, जहाँ पर हमको थोड़ा सा रॉक्स पायरेट के बारे में दिखाया गया कि गॉड वैली इंसिडेंट कैसे हुआ था और वहाँ पर हमको क्या ही बोले बिग मॉम का भाई यंगर वर्जन देखने को मिला। पता नहीं भाई बिग मॉम ऐसी दिखती थी, बाद में जाके एकदम से टुनटुन मौसी के से बन गई। अभी तो मुझे पता चल रहा है कि बिग मॉम के इतने सारे पति क्यों थे। इन लोग ने रॉक्स पायरेट की शिप तो दिखा दी, लेकिन रॉक्स डी ज़ीबैक को भी दिखा देते यार। उस वाले बंदे का फेस रिवील होने के लिए कब से वेट कर रहे हैं, पता है यार कि अभी तक मांगा के अंदर भी उसका फेस रिवील नहीं हुआ है, तो एनिमे के अंदर कैसे कर देंगे। तो wano arc के खत्म होती है हमको नेक्स्ट arc एगहेड arc देखने को मिलने वाला है, जहाँ पर wano arc यहाँ पर एनिमे के अंदर एंड हो रहा है, वहीं पर मांगा के अंदर अभी एगहेड arc की final battle चल रही है। तो पहले जैसे अभी मांगा और एनिमे के अंदर ज्यादा कुछ गैप नहीं बचा, यहाँ पर मांगा बस कुछ ही चैप्टर आगे चल रहा है। जहाँ पर बात करें एनिमे की, तो एनिमे तो लगभग लग ही रहा है कि कुछ दिनों में कैचअप भी कर लेगा, अगर भाई ओडा सेंसर ने ऐसी ब्रेक पे ब्रेक लिए तो। मांगा की बात चली रही तो बात करें kaido की बैक स्टोरी की, तो मांगा के अंदर kaido की बैक स्टोरी इतनी डिटेल में नहीं दिखाई गई है। वहीं पर इस वाले एपिसोड के अंदर हमको kaido की बैक स्टोरी काफी ज्यादा डिटेल में देखने को मिली, जहाँ पर उसके बैक स्टोरी समझने के लिए भी काफी ज्यादा ईजी लग रही थी। और यहाँ पर इस वाले एपिसोड के अंदर मुझे एक बात अच्छी लगी कि भाई फाइनली मोमोनोस्के ने कुछ कर भी दिया, वरना wano के स्टार्टिंग से तो वो बच्चा रो ही रहा था। वैसे अभी तो वो बच्चा नहीं रहा है, लेकिन उसका दिल तो बच्चे वाला ही है ना, क्योंकि वो बड़ा तो हो गया लेकिन भाई वो अंदर से तो वो बच्चा ही है। और आगे आने वाले दो तीन एपिसोड के अंदर हमको मोमोनोस्के का भाई फेस रिवील भी देखने को मिलेगा कि बड़ा होने के बाद में वो ओडिन जैसा दिखता है या कैसा दिखता है। तो चलो यहाँ पर wano arc भी खत्म होते हुए दिख रहा है। जैसे ये वाला arc खत्म होगा हम सीधा फाइनल सगा की तरफ बढ़ेंगे। तो अब तक हमको एनिमे के अंदर लग रहा था कि wano arc के अंदर ही बहुत सारी चीजें हो रही है, लेकिन जैसे ही आप एगहेड पे पहुंचोगे तो वहां पर कुछ ज्यादा ही बड़े बड़े वाले रिवील्स होने वाले हैं। तो यहाँ पर luffy vs kaido की बैटल तो फाइनली खत्म हो चुकी है। अगर आपने अभी तक मांगा शुरू नहीं करी है तो भाई शुरू कर दो यार। तो अभी मांगा के अंदर तो एगहेड खत्म होने वाला है, लेकिन एगहेड को एनिमेशन में देखने के लिए पूरा का पूरा एक साल ही लग जाएगा, मेरे हिसाब से बहुत ज्यादा भी टाइम लग सकता है। तो आपको luffy vs kaido की final battle का फाइनल एपिसोड कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बता देना। अगर आपने अभी तक मांगा नहीं शुरू करी तो मेरे हिसाब से यही सही टाइम है कि आपको one piece की मांगा को भी शुरू कर देना चाहिए। तो चलो गाइज आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट किसी वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।